बांग्लादेश बनाम श्रीलंका आईसीसी वर्ल्ड कप 2023 के अड़तीसवें मैच में बांग्लादेश ने श्रीलंका को तीन विकेट से हार दिया। भारतीय महिला हॉकी टीम ने जापान को हराकर एशियाई चैंपियंस ट्रॉफी का खिताब अपने नाम किया है। भारतीय महिला टीम का ये दूसरा एशियाई चैंपियंस ट्रॉफी खिताब है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को अगले पाँच साल के लिए श्री सोमनाथ ट्रस्ट का अध्यक्ष चुना गया है। गुजरात के राजभवन में एसएसटी के न्यासी बोर्ड की 122वीं बैठक में यह फैसला लिया गया है। पीएम मोदी को पाँच वर्षों के लिए एसएसटी का चेयरमैन बनाया गया है। भारत और इटली देश ने श्रमिकों, छात्रों तथा पेशेवरों की निर्बाध आवाजाही सुनिश्चित करने के लिए आवाजाही व प्रवासन साझेदारी समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। मलेशिया के विदेश मंत्री जाम्ब्री अब्दुल कादिर अपनी पहली भारत यात्रा पर दिल्ली आए हैं। ये उनकी पहली भारत यात्रा है। इसका उद्देश्य दोनों देशों के बीच उन्नत रणनीतिक साझेदारी को मजबूत करना है। श्री कादिर कल नई दिल्ली में विदेश मंत्री सुब्रमण्यम जयशंकर के साथ छठी भारत मलेशिया संयुक्त आयोग बैठक की सह अध्यक्षता करेंगे। उत्तराखंड उच्च न्यायालय के नए मुख्य न्यायाधीश ऋतु बिहारी बने हैं। मनोरंजन टेलीविजन चैनल कलर्स ने सरकार के बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान को बढ़ावा देने के लिए महिला और बाल विकास मंत्रालय के साथ करार किया है। कलर्स के नए शो डोरी के माध्यम से बालिकाओं की उपेक्षा के बारे में सामाजिक जागरूकता लाने का प्रयास किया गया है। केरल राज्य धार्मिक पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए बहुभाषी माइक्रोसाइट लॉन्च करेगा। रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन डीआरडीओ ने प्रोजेक्ट कुशा शुरू किया है।